तो फिर्ट से आज मैंने आप लोगों के लिए एक मेकप का वीडियो लाया है इस मेकप को करने में बहुत ही कम मेकप प्रोड़क्ट का उचिया है और सारे मेकप प्रोड़क्ट जो है वह 100 के अंदर में है तो यह एक दो मजट फ्रेंटली है और देखने में देखो आप कितन में आप कुसुंदर लग रहा है लागी नहीं रहा है कि अब इनकिस फ़ॉड़ेशन यह कंसिलर का है इस अब को करने में नहीं ना था प्रोड़ेशन का रिच किया हूआ है और समर के लिए तो बेस्ट है इसा नहीं लगएगा कि हई अपने भी यह को पोड़ लिया हुआ ह तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेक्सिव आप कर देना और प्लीज यार सब्सक्राइब कर देना तो चले फिरिश बिना किसी देरी का हम वीडियो देख लेगते हैं तो सबसे पहले मैं यूच कर रही हूँ एलोवेरा जिल का क्योंकि मेरे पास कोई फेस प्राइमर ही नहीं था 100 के अंदर में तो मैं इसका यूच कर रही हूँ यह पतंजली का है एक्चुली एलोबरा जल जो हता है वो फेस प्राइमर की तरह ही वर्क करता है तो मैं अपने पूरी फेस पे इसको अच्छे से लगा ले रहे हूँ फेस और नेक पे और नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैं विच करने वाली हूँ वह है बीवी क्रीम यह में फेबरेट है उन्हों और मैं भीना फाउंडेंशन और कंसिलर का मैं मेकप बता रहे हूँ तो मैं इस बीवी क्रीम को अपने फेस पे अच्छे से डॉट डॉट कर लोगी इसके बाद अपने हाथ से यह आप चाहँ हो तो बीवीटी ब्लेंडर का भी हेल्प ले सकते हो इसको अपने फेस पे अच्छे से ब्लेंड कर लोगी आप अराम से ब्लेंड करना टाइम देके इससे आपका फेस पुरान इखर जाएगा इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ जॉंसन बेबी पाउडर का हाँ जी मैं जॉंसन बेबी पाउडर यूज़ कर रही हूँ एंड एक पौडर ब्रस के हिल्प से मैं अपने फेस पे इसको लगा लूँगी क्योंकि 100 के अंदर में मेरे पास को याइशेट पेलिट था ही नहीं तो मैंने कुछ जुगार किया मैंने लिया यह एलेटिन का जल एंड यह भी 100 के अंदर में आजाता है और मैं इसको अपने आईलिट पे लगा ले रही हूँ बहुत जादा हमें नहीं लगाना है बहुत थोरह से लगा लेना है इसके बाद मैं एक फिंगर के हिल्प से इसको ब्लेड कर ले रही हूँ मैंने इसे अपने क्रीज लाइन के ऊपर नहीं लगा है उसके नीचे से लगा कर ब्लेड कर ले रही हूँ नेक्स्ट में ले रही हो लिप्स्टिक यह भी अलेटिन का है एंड इसको भी आइसेड़ो की तरह ही मैं यूज़ करूँगी जो मैंने काजल लगाया है उसके उपर जैसे इसको प्लेश कर दूँगे हलका समय इसको क्रीज लाइन के उपर से भी लेते आऊंगी इसे काफी प्यारा लगता है मैं अपने दोनों आँखों पर ऐसे अप्लाइ कर लूँगे नेक्स्ट मैं उज़ कर रही हूँ इन वाइब का आई लाइनर एन यह लाइनर मुझे बहुत ही पसंद है बहुत अच्छा भी है यह बज़ेट फिरेंडरी भी है यह साथ मुझे 45 में मिला था जब मैं इसको डिस्काउंट परचेज क्या था तो मैं इस लाइनर को लगा लू हूँ अब मैं अप्लाइ करूंगी कादल तो मैंने आपे जो पहले विज़ किया था ना एलेटीन उसी को यूज कर रहे हूँ एन अपने फिंगर की हेल्प से इसको तुरा सेस्मेंट कर लोंगी इसे काफी अच्छा लगता है अब मैं लिप्स्टिक लगाऊंगी तो मैंने रिव्यू भी शेयर किया है तो मैं इसका आई बटन पर इसका लिंग दे दूंगी आप लोग देख लेना यहां काफी अच्छा होता है वाटर प्रूव होता है और बजट फ्रिंटली होता है मैं किसी भी पार्टी वागर में जाती हूँ तो मैं इसे लिप्स्टिक को इच अपने भी चाहिए वहां पर मैं इसको लगा लेरी हूँ तो मैं सबसे पहले है पने नुज पे लगहाई हूँ और नेग्स्ट् पे अपने आख के पास लगा रही हो और दिन में थ्रोस अपने ब्लोच पर लगा रही हूँ ऩर प्र पास लगा हमघ हैंด यहां बौहथ यह कर रहा है और अब मैं हलका सबने फिंगर से इसको मिला दूंगी ताकि यह और भी बठीया लोग दे आप यह काफी अच्छा लग रहा है आप इसका यूज कर केक पर देख सकते हो काफी बठीया जुगा रहा है लो मैंने जूम कर कर भी बता दिया कि यह कितना अच्छा लग है एं एक दम हाइलाइटेड लग रहा है मेरे फिस है आप लोगों को यह कैसा लगा आप किसी पार्टी में जाने से पले हैसा मेक जरूर करना आपको लोगी तुम देखते ही रचाएंगे अप अपने अकॉर्डिंग अगर हैस्टाइल करोगे तो यह और पी जादा कुब रचाएंगे हैं आप लोग को यह जरूर पसंदा आया होगा है और प्लीज प्लीजथ बीडियो कर देना लाइक और मेरे चैनल को कर देना बिल्दियो कर देना है । है यांज प्लीज कर देना लाइक अदो एस्सटे अगली बाप बाइ!